जैरुगनाज जी की आपका प्रिश्टन था कि जैन समाज के इस मैटर में मैं क्यों बोला या छत्रिय समाज क्यों बोला दरसल ये प्रिश्टन ही गलत है ये मैटर जैन समाज का है ही नहीं ये मैटर है तीर्थंकर भगवान नैमी नाथ जी की मूर्तियों को वहां से अपमानित करके हटाया गया पुड़े करकट में फैका गया मैं आपको बता दू जैन समाज के 24 के 24 तीर्थंकर शत्रिय समाज के कोहे नूर है रत्न हैं और वो ग्यान के सरवोचपद पर विराजमा है भगवान नैमी नाथ जी की जहां तक बात है वो स्रीकृष्ट के पिता वसुदेव जी के सबसे बड़े भाई के पुत्र है यानि स्रीकृष्ट के ही भाई है भगवान स्री कृष्ण के भाई भगवान नेमीनाथ जी के मूर्तियों को कोई इस तरह से अपमानित करके हटाएगा और फिर यदि किसी छत्रिय को खून नहीं खौलता मेरे ख्याल से फिर ये अपने आप में उस खून की भी बेज जती है हम लोग समझ रहे हैं कि यह जैन समाज का मैटर है और यह जैन समाज को सूल जाना चाहिये आप ही नहीं कई लोगन और ने भी प्रिश्वन की आए वो कह रहे हैं कि रूप अलावाडे प्रिकरण में जैन समाज से कोई नहीं बोला पदमावत वाले प्रिकरण में कोई नहीं बोला अरे ये जैन समाज का नहीं ये भगवान नैमी नाच जी का जैन तीर्थंकरों का मैटर है अब आपको ये एक चीज में बता देता हूँ जिन महापुरुषों को हमारे च्छत्रिय महापुरुषों को सभी जाती हैं वर्ग समान रूप से आदर करती हैं सम्मान करती हैं और हर एक व्यक्ति किसी न किसी महापुरुष से अपने को प्रेरना लेता है जैसे तेजा जी महाराज से जाट समाज प्रेड़ना लेता है जादा इसे तो सभी लेते हैं लोग देवता है जैसे भगवान देवनाराण जी महाराज से गुजर समाज के लोग जादा प्रेड़ना लेते हैं वैसे वो सभी के लिए है रामदेव जी महाराज पोखरन वाले रुणीचा वाले उनसे हमारे मेगवाल समाज के लोग ज़्यादा प्रेरना लेते हैं इसी प्रकार से जंबेस्वर जी पवार साब से गुरुजी महराज से प्रेरना विष्णोई समाज लेता है अनेक समाज प्रेरना ये लेते हैं और किसी को लोग देवता या किसी महापु उसको वो पूझते हैं लेकिन जिन लोगों ने जैसे महराज अग्रसेंड जी हैं अग्रवाल समाज उनको अभी भी च्छत्रिय के रूप में ही पूझता है च्छत्रिय की रूप में उनकी जैनती मनाता है महराज अग्रसेन, भगवान महावीर, भगवान गौतमबुध, नैमिनाज जी और सभी 24 तीर्थंकर, दसो गुरू, जम्मेस्वर जी पमवार इन से धीरे धीरे लोगों को आपती होने वाली है वो इसलिए होने वाली है कि इनके अनुयाई, इनकी जातिया नहीं बदल रहे हैं यानि सभी जैन, तीर्थंकरों को छत्रिये राजाओं के रूप में ही मानते हैं कोई भी ये नहीं कहता कि वो वैसे समाज से हैं इसी प्रकार से गौतम बुद्ध के अनुयाई भलें किसी भी समाज के हैं वो वगवान बुद्ध को शूर्य वंसी छत्रिये ही मानते हैं इसी तरीके से विष्णोई समाज जंबेस्वर्जी महराज को छत्रिये के रूप में ही पूजता है शत्रिय के रूप में ही उनको मानता है इनसे इनको प्रॉबलम होने वाली है जिन लोगों ने जातियां मदल नी है महापुरुसकी उनसे इनको कोई आपत्ती नहीं है क्योंकि इतियास विक्रती करण में इस देश में एक बहुत बड़ा सडियंतर चल रहा है ताकि जातियां हापस में लड़े अब इन भगवानों को जब तक शत्रिय माना जाता जाएगा तब तक इनकी मूर्तियों को जिश्टर्ब किया जाएगा जैन मत्चुंकी पूरी तरह से सास्वत रूप से सनातन संस्कृती की सर्मन धारा का है और सनातन संस्कृती के स्रमन धारा के होने के साथ साथ शत्रिय साइत इतियास का सनवर्दन किया हुआ है इसी तरीके से बौध मत्में एक उधारन देता हूँ समराग चंदगुप्त मौरिये को गौतम बुध के बुध साइत में और जैन साइत तो दोनों में शत्रिय माना गया है जबकि दूसरी जगे उन्हें क्या माना है आप सब जानते हैं समझने की जरुष ये है कि टार्गेट इनको इसलिए किया जा रहा है कि इनके अनुयाई इनको अभी तक शत्रिय मानते है यदि वो भी इनकी जाती बदल लेंगे तो इनका टार्गेट बंद हो जाएगा और शत्रिय और ये लोग लड़ने लग जाएगे ये देश में लड़ाने वाले लोगों की चाल है इसको समझने की जरुष है इसलिए भगवान नेमिनाच जी की मूर्तियों के अपमान के लिए जैन समाज से ज़्यादा छत्रिय समाज को आपती है ये मैं नकेवल छत्रिय समाज को बलकि संपून समाज को बता देना चाहता हूँ भगवान नेमीनाच जी के पदचिन्नों पर वले ही जैन समाज चलता होगा लेकिन उनकी रक्त की उनकी वंस परंपरा की प्रतिन जित्त जो है यदवनसी छत्रिये चंदरवनसी छत्रिये करते हैं और छत्रिये समाज इसलिए उनको निश्चत रूप से सम्मान देगा